पब्लिक टीवी आपकी आवाद मुरदबाद में एक जनसभा को संबोधित करते हुए ओवेसी ने पूर मुख्यमंत्री अखलेश श्यादब पर जोड़दार हमला बोलते हुए उन्हें बिना नाम लिये ही अंगूठा च्छाप तक कह दिया दरसल ओवेसी अखलेश श्यादब के जिन्ना पर दिये गए बयान का हवाला देते हुए वो कह रहे थे कि उन्हें इतिहास की तारीखें की याद नहीं है भारत को तोड़ने वाला जिन्ना ही इसलिए अखलेश जी कुछ भी कहने से पहले थोड़ा सा पढ़ लिया करे भारत क का बटवारा भी जिन्ना के कारण ही हुआ ओवैसी ने मंच से कासगंज जनपद की पुलिस शयतान की अउलाद कहकर संबोधित किया ओवैसी ने थाने में हुए मुस्लिम युवक मौत मामले में योगी पुलिस पर जमकर भडास निकाली ओवैसी ने मुरदबाद के 1980 में मंच से जिक्र किया और सामने की तरफ खड़े लोगों से कहा कि जब तक अपना नेता नहीं चुलोगे इसी तरह मारे जाते रहोगे वैसी लोगों की भीड़ देखकर अपने आपको रोक नहीं पाए और मुरदबाद से सपासांसद डॉक्टर एस्ट्री हसन पर तंज कस्त हुए कहा कि उनका एक फोटो वाइरल हुआ था जिसमें राम गोपाल यादव बैठे हुए हैं और मुरदबाद सांसद खड़े हुए हैं सपा में उनकी आउकात यही समझी जाती है जिसका जिकर अकीलेश यादव देवी किया उन्होंने मुलाना से कहा था कि नहीं अब हम इस मुलक का पटवारा चाहेंगे उस किताब में मुलाना ने लिखा कि कैसे वो उन्होंने दोड़ दोड़ कर महत्मा गानी के पास जा कर ये कहा कि भारत के दो तुकड़े नहीं होने चाहिए मुलाना की दूर अन्देश निगाएं वो देख चुकी थी कि पाकिस्तान बनेगा तो मुलक के फालात किस तरह से बदलेंगे मगर उस वक्त के तमाम खायदीन ने मुलाना आजाद की दूर अन्देशी को नहीं समझा मुलक के दो तुकड़े हो गए मुलाना ने उस किताब में कांगरेस वर्किंग कमेटी के रिजूलूशन की खिलाफ पे तखरीर की थी मगर आज हम को यह दूसे पूछा जाता है भारत के मुसल्मानों से कि पाकिस्तान बना तो हमारी वज़े से बना मैं चालेंज करता हूँ संग परिवार के लोगों से बीजेपी के लोगों से या फिर ये समाजवादी बागी के जो लोग तारिफ को नहीं पढ़ते भारत का अगर बढ़वारा हुआ तो मुसल्मानों की वज़े से नहीं भारत का बढ़वारा हुआ तो जिना की वज़े से हुआ उस वक्त मुसल्मानों को ओड डालने कर प्यार नहीं था वोही मुसल्मान ओड डाल सकता था जो सरमायादार था या नवाब था या उस के पास अतनी जमीन थी या उसके पास कोई धिगरी थी मुसल्मानों को मौरुद इल्जाम करा करना भारत के दो तुकुड़े का ये सरासर जूट है ये मुसल्मानों पर इल्जाम है और मैं इस इल्जाम को नहीं मानता भारत के गर दो तुकुड़े हुए तो उसकी जिम्मदार कांगरेस बाटी है उसके जिम्मदारों तमाम उस्वा के खायदी है हम जिम्मदार से हैं हमने कभी पाकिस्तान को नहीं माना अरे हम तो भारत को अपना देश मानती हैं है और मानते रहेंगे अरे अगर हमारी वफादारियों पर कोई शक्रता है तो प्यारे आजाओ हमारे खबरस्तान आज भी इस बात के गवाएं के अम्शीना थान कर भारत की भारत की भाएंगे और जब तुबे ख्यामत तक सोते रहेंगे और जब भशर का माईदान होगा तो इनी खबरों से मुटकर इन्शाललह उताला जबर के माईदान में जाएंगे मगर हम पर जबाना ये बिल्कुल घलत और जूट है ये सचाई से उसका कोई तालुख नहीं है क्योंके आजकर सब जिना के बारे में बात कर रहे कोई जिनाब कह गए कि अगर खुना को वजीर आजम जिना को बना दिया जाता तो भारत का विवाजन नहीं होता अरे आप तारीफ को नहीं जानके आखिर उत्तर भरदेश की चिनाओं में जिना कहां से आ गया खलफ और सियासी ताउर पर जिनमें अभी मिचुरिटी पैदा नहीं हुई है जिनको भारत की तारीफ का कोई इलम नहीं है कोई अगोटा चाफ अगर उनको लिख कर दे देता है तो वो विचारे अपनी जबान से क्टोटे की तरह उसको रट कर कई देती है जिसमें जिकर आ जाता है उस शक्स का जिसने पाकिस्तान को बनाया और भारत के दो तुक्डे किये मैं उस तारीफ का नहीं दोराना चाहता हूँ बलके मैं थोड़ा बत पड़ा लिखा हूँ क्योंके जिस शक्स ने कहा था बलके नाम ले लेता हूँ जनाव अकीले शियादव ने जिना का जिकर किया मैं मुरादाबाद की सुमारक सरजमीन से महतरम जनाव अकीले शियादव को बताना चाहूँगा कि आप कभी तारीफ पड़ ली जिए हाँ ये बात सही है कि सरदार पटेल और जिना नहरू और गानी सब बैरिस्टर थे तो अकीले शियादव सहाथ असद अद्दीन अवेसी भी लिंकन जिन से बैरिस्टरी करावा है मैं आप को ये बताना दूरी कमचता है कि भारत को तोड़ने वाले का नाम इस मुल्क को तोड़ने वाले का नाम और पाकिस्तान को बनाने वाले का नाम महम्मद अली जिना था कम से कम आपको तारीफ पढ़नी चाहिए आप उत्तर परदेश के पांच साल जी फिनिस्टर रहे हैं आप आस्टेलिया से पढ़े मैं बैरिस्टी पढ़के मरतानिया से आया हूँ मैं उम्मीर करता हूँ कि आप दुबारा इस तरह की गलती नहीं करेंगे मेरे अजीज़ दोस्तों और मुझरगों मौराना बुलकलामाजाद ने अपनी किताब इंडिया बिंस फ्रीडम में अगर मैं वो तमाम जुमलों को मुरादाबाद में तरह दूँगा जो उस किताब में मौराना ने लिखे तो यखीन जैनी एक बहुत बळा तनाजा कھड़ा हो जाएगा मौरा बुलकलामाजाद ने उस किताब में लिखा किसे कांइरिस के बड़े बड़े लीडरों ने उनको मैयूस कर दिया था मौरा बुलकलामाजाद भारत के इस दो टुक्रे के खिलास थे किस किताब में मौलाना ना लिखा कि वह कैसे कांग्रेस के बड़े बड़े लीडरों के पास गए और हर कांग्रेस के उस वक्त के बड़े लीडर ने मौलाना को मायूस कर दिया और कैसे उस वक्त के कांग्रेस के बड़े बड़े लीडरों ने जिसका जिकर अकिलेश यादव ने भी किया उन्होंने मुलाना से कहा था कि नहीं अब हम इस मुल्क का पटवारा चाहेंगे उस किताब में मुलाना ने लिखा कि कैसे वो उन्होंने दोड़ दोड़ कर महत्मा गानी के पास जा कर ये कहा तुम शैटान की महिली ओळाद तुम सैटान की ओळाद है उस बाब को जो पने बैठे को खो दिया जिसको तुमने पॉली स्टेशन में मडर किया तुम उसकी साइन लेकर उस पे लिख देते हो कि ये बेटे के बाफ ने ये लिखा है कि वो पॉलिस की तर्थिकात से मुझमई है और मेरे बेटे ने खुद कशी करके अपनी जान ले अरे पॉलिस वालों जिन्होंने हरकत की कि अगर तुम्हारी बेटी तुम्हारा बेटा ये जलम हरा है और आवास कैसे होती है नहीं हमने बोल दिया हम भी कंडम करती है उसको जो लाग भी जा देंगे तीन लाग भी जा देंगे अरे सवाल ये पैदा होता है कि जब गॉरणपूर के होटल में गुपता सहाब को पॉलिस ने मारा उनकी मौत भी हम उसका कंडम के उसके खिलाफ खल्ताफ के खिलाफ एक कंप्लेंट दी गई कि वो किसी लड़की को लेकर भागा था पॉलिस लेकर जाती है और उस बाप कह राए कि मैंने जाकर अपने बेटे को पॉलिस के हवाले किया मैंने खुद एक बाप कह राए कि मैंने अपने बेटे को ले जाकर पॉलिस के हवाले किया किस कर लो आप एहते खाग उस बाप ने अपनी जिन्दगी की बहुत बड़ी गलती की जो इंसालिन पॉलिस वालों पर भरोसा के तिया बाप लेकर गया पॉलिस स्टेशन तो बाप में मालूम हुआ बाप को कि दुमारा बेटा अस्वतार में दौरो भागो बाप दौरता हुआ गया अपने कांदान के साथ तो मालूम हुआ बेगा मर गया कैसे मरा तो बोले उसने खुदकशी कर ली पॉलिस टेशन में कहा पर की तो बैदोल खला में मैटो गलत का डाई फीट की नल की तूटी को उसके गले में जो हुट था उसका तागा निकाल कर उस बच्चे ने अपने गले से लगाकर उसको टूटी को बनकर उसका गशीडे ली वाक आशगंज की पॉलिस तुमको तो बहुत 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 इनाम मिलना चाहिए कि धाई फीट की तूटी पर पानी की कोई गले का वो तागा निकाल कर अपने गले से भान कर तूटी को लगाता है तब भी तो उसके पायर जमीन को ही लग रहे उसके पायर जमीन को लग रहे कैसे मरता है बच्चा मालूम हुआ मैं कह रहा हूँ गास जंज की पॉलिस तेल्टाव तुमारा पॉलिस टेशन में हो तुम दुश्मान हो बच्चों के तुम दुश्मान हो तुमने तुम्हारे पास केस आया अरे तुम तेले दाज नहीं तुम तो मर्डर करना जानते हो बच्चे को ले जाकर मार दिये और तर्फे तमाशा देखिए यह उस बच्चे के बाद अब सुचिए कि आप भी अपने बेट में आउलाद हैं मुझे भी आउलाद वो आपका बेका है मेरे भाई वो आपका बाई है वो आपका बेका है वो आपका बाई है अगर तुम मुरादाबाद में बैस करिये समझ रहे हो के नहीं नहीं काजगन्ज में हुआ मुझे उससे क्या करना है अगर तुम उस बच्चे के खंग को अपने सीने में महसूस नहीं करोगे तो मुझे शक होगा तुमारे मुसल्मान होगे तुमको उसका दर्ब महसूस करना पड़ेगा क्योंके रसूल अलाश सल्लम ने फर्माया कि मौमिन कौन है मौमिन वो है अगर किसी के पायर के तर्वे में अगर कीगा लगता है तो मौमिन वो है जो अपने सीने में उसकी तक्रीफ को महसूस करना